महत्मा विदूर पंडु की भाई थे, महाराजा धिराज दरतराष्ट उनकी जेश्ट भ्राता थे, उनकी भी माताएं अलग-अलग थी, पिता एक थे प्राचिन समय के पेच्छा अज इस युग में ज़्यादा सुधार हुआ है, सिछित लोगों ने, सब्वे लोगों ने निमा वली को सुधारा है, ज़्यादा तर नियम यही बनाया है, एक पुरुष एक ही पत्नी रख सकता है इस परंपरा को भगवान सरी राम ने निरधारित कर दिया, उन्होंने एक पत्नी बरत का पालन किया, अपने पिता की बराबरी नहीं किया, पिता जी के पास तीन पत्नी थी, कोशल्या, सुमित्रा और कई-कई, उन्होंने समझ लिया कि पिता जी जो किये सो किये, लेकिन हम ये काम नहीं करेंगे, एक सीता ही ठीक है, राम चाहते थो वे तेरा पत्नी भी रख सकते थे, लेकिन कृष्ण भगवान ने कहते हैं, 16, 108 न के रानिया थी, लेकिन ये जिनोंने कहा है, जिनोंने लिखा है, उन्होंने गलत लिखा है, कृष्ण भगवान, ये 16, 8 सब उनके भक्ति करने वाली गोपि कहीं थी, और जो भक्ति करती थी, उनको गोपी कहा जाता था गो मने आपका जो गोचर जो मन है जो अपने मन और इंद्रियों के द्वारा भक्ति के रज को पीता है वही गोपी कहलाता है उसका नाम गोपी होता है कृष्ण उस ब्यक्तित्तु का नाम है कृष्ण मने होता है करष्ण जो अपनी और खीच करके जो बेक्तित जो प्रतिभाद अपनी और खीच करके भक्ति और धरम के पत पर चलने की शक्ति प्रदान कर दे उसका नाम कृष्ण भगवान होता है राम किसे कहते हैं जो हमें हराम के काम करने के लिए ब्रेक लगाते राम रूपी जिन्दगी जीने के लिए कला सिखाते उसको राम कहते हैं और लच्छमण किसे कहते हैं जिसके मन में कोई विसेश लच्छ है सेवा का लच्छ उसका नाम लच्छमण भरत जो प्रेम से भरा हुआ है वो भरत है शत्रगन जो काम करोध लोब मुँआ कि सत्रों को मारता है वो शत्रगन है दसरत जो दस इंद्रियों का रत है ये सरीर है यही दसरत का रूप है रावण ये मन रूपी रावण जिसके दस इंद्रियां रूपी सीज है ये मन रावण का रूप है और सुपरणखा जो मनोबरती मन की मनोबरती जो चंचल है वो सुपरणखा है और कुम्बकर्ण जो अलस निद्रा प्रमाद है वो कुम्बकर्ण का रूप है और जो विवीशन जो नाना प्रकार की विवीशिकाओं के बीच में भी गुर्देव की भक्ती प्रभो की भक्ती को छोड़ता नहीं है कष्टों के बीच में चाहे जितनी बिभी सिकाएं उसको जला रही हो फिर भी भक्ती ही करता है उसका नाम बिभी सन्ड है हनुमान जो मान अभिमान अपमान का हनन करे वो हनुमान है और याद रखना कबीर कौन है का माने काया बीर माने बीर तत्त चेतन तत्त आत्मा जो काया में निमास करने वाले बीड तत्व चेतन आत्मा का बोध करा दे और जिसको बोध खुद हो जाए उसका नाम कबीर है महाबीर कौन है? स्वामी महाबीर हुई है जेन धरम के 24 ये तिर्थंकर उनको आवतार मना गया है हिंदों में भी 24 आवतार है और जेन धरम में भी 24 आवतार है और जिसने लेने की कोशिश कर दी वो जेल पहुँच गया फिर जबरदस्ती आवतार लोग कहलाते हैं न कितने लोग कहते हैं मैं भगवान हूँ मैं ये हूँ वो हूँ देखी भगवान और ये सब होना ये आपको नहीं कहना पड़ेगा यदि आप होंगे तो दुनिया फुद ही आपको मान लेगे हीरा कभी नहीं कहता मेरा लाक्त का मॉल है हीरा का मॉल है तो सब मान लेते हीरा का मॉल है सोना किसी से कहते नहीं गुमता मुझे गले का हार बना कर पहना और लोहा किसी को मना नहीं करता है महिलाओं को कि मेरी जंजीर न पहना लेकिन कोई महिला नहीं लोहे की जंजीर पहनती नहीं किसी भी महिला को अगर आप पांच तोला की लोहे की जंजीर बना कर पहना दो तो ये फेंक देगी यहीं पंडाल में डाल के चली जाएगी लेकिन इसको आधा किलो का सोने का हार देतो हलाकि गर्दन तूटेगी लेकिन फिर भी लटकाए रहेगी पहने रहेगी सोना में ये ताकत है क्योंकि वो जानती है गर्दन तूटे चाहे बचे लेकिन आधा किलो सोना से सब काम हो जाएगा मि दुबई में गया था तो वहां आधा आधा किलो के सोना के एक-किलो सोना के हार भी रहे थे तो हमारे भक्त जो थे वे शुरणकार थे तो उन्होंने कहा मेरी दुकान पर चलो तो उसी मार्केट में ले गए चिरण रखने के लिए दुकान पर चिरण परस कर दो मैंने देखा बहुत बड़े-बड़े सोना के हार है तो मैंने सोचा एक ले लो क्या फिर सोचा पहनेगा कौन फिर मैंने कीमत पूछा तो करोणों के उपर तो हमने कहीं तो ले नहीं सकते हैं पैसे भी इतने नहीं तो क्या करूं तो मैंने अपने सादू से कहा इसका फोटू ले लो फिर इम मिल जाएगा तो उसका फोटो खीच लिया मोबाइल में उसको ले आया दो चार महिने में उसको देख लेता था कभी कभी फिर वो फोटो भी डिलीट हो गया क्योंकि सोने का हार कोई गोल्डन बाबा हो तो पहन भी सकता है अब मैं नहीं कहता हूँ उसका पहनना गलत है कि सही है उसकी इच्छा है वो सोने खार पहने चाहे चांदी खार पहने अपना अपना बिचार है परंतो गले में सोने की चैन हो ना हो पर दिल में सुख की चैन होनी चाहिए सुख चैन सोने की चैन हो और यदि हो सके तो थोड़ा चैन वेन पहन सकते हैं राजस्थान के पुरुष बंधू भी कुंडल पहनते हैं कान में कुंडल सोने की कुंडल पहनते हैं वहाँ पुरुषों की कान में छेंद भी लेगा उत्तर प्रदेश में पुरुष लोग कुंडल नहीं पहनते है पुरुष यूपी का अब चैन पहनना उसरी किया है चैन तो नहीं पहनता है चैना पहनता है बहुत मोटी चैन 400-400 ग्राम की चेहन लोग पहनने लगे हैं लेकिन मैं इसका विरोध नहीं करता हूँ इसलिए नहीं करता हूँ क्योंकि सुनार लोगों का दंदा भी चोपट होगा हम विरोध करेंगे और कितने सुनार भी हमारे भगत हैं तो कहेंगे आपकी भगती भी किया वो हमारा धंदा भी बिगाड़ा तुम मैं सौंसता हूँ चेहन वेन बिखती रहे हमें क्या प्रभलो तो आईए आज का प्रशंग हम लेते हैं जन्म लेने के बस्चाथ क्या चाहता है नंबर एक मनुश्य चाहता है किसी तरह से मेरी रोटी और धोती ठीक से चलती रहें निर्वा होता रहें कोई ऐसा दिन ना आए जो भूखा सोना पड़े नंगा रहना पड़े फटे कपड़ा पहनना पड़े हे गुर्देव ऐसी करपा करना कि रोज रोटी नसीब हो कपड़े भी पहनने को मिल जाए ये अमारी लाज ढख जाए एक चीज ये चाहता है लेकिन जब रोटी और धोती मिल जाती है तब क्या चाहता है निर्वाह की ब्यवस्ता हो गई तब भी उसकी चाहना रहती है दूसरी चाहना रहती है निर्वाह हो लेकिन थोड़ा सुविधा से हो सुविधा फेसिल्टी से हो ये नि रोटी मिले तो ठीक ठाक मिले और धोती मिले तो क्वाल्टी की मिले एशी वेशी धोती न हो सुविधा से रहू अच्छा मकान हो चलने के लिए अच्छी गाड़ी हो पहनने के लिए अच्छे कपड़े हो खाने के लिए रोटी दाल चाल सबजी ही नहीं बल खीर पूड़ी हल्वा बड़ा कचोड़ी पकवड़ी और शिरी खंड लपसी शिमया ये सब हो सुविधा जनक जीवन बिछाने के लिए बिछाओना अच्छा सुविधा हो जिब सुविधा उसे मिल जाती है तो फिर क्या चाहता है फिर एक तीसरी चीज़ चाहता है वो चाहता कि जीवन में थोड़ा आराम भी होना चाहिए जो लोग बहुत मेहनत करके काम करते हैं न वो एक दिन फिर आराम के लिए भी सौचते है कि बहुत कर लिया बहुत देख लिया बहुत कमा लिया बहुत सब हो गया चलो छोडो जंजट अब आराम करते हैं थोड़ा आराम चाहिए आराम चाहता है लेकिन जिनको आराम मिल गई फिर वो क्या चाहते है वो एक चोथी चीज़ चाहते है कि थोड़ा सुख मिलना चाहिए सुख अब सुख वाला किशे बड़ा कठिन हो गया सुख कैसे मिलेगा क्योंकि सुख लोगों के पास नहीं है क्यों नहीं है उसके बहुत कारण है वो सभी कारण का वरणन भी मुश्किल है लेकिन कोई नो कोई ऐसा जिन्दगी में कारण है जिसके कारण तुम दुखी रहते है आपकी बेटी गुष्षा बहुत करती है तो तुम दुखी रहोगे बेटी ठीक है बेटा क्रोध बहुत करता है तो दुखी रहोगे बेटा पढ़ने में कमजोर तो दुखी रहोगे बेटा टेढ़ा मेढ़ा चलता तो दुखी रहोगे बेटा कहना नहीं मानता तो दुखी रहोगे बेटा मूरक है तो दुखी रहोगे बेटा मनमानी करता तो दुखी रहोगे बेटा आलसी है तो दुखी रहोगे और बहु अगर ज्यादा सोती है तो दुखी रहोगे और बहु बेटे दोनों नाग नागिन की तरह पड़े रहते हैं तो बहुत दुखी रहोगे कितने घरों में बहु और बेटा दोनों नाग नागिन की तरह सोते हैं माबाप दरवाजे के सामने हिम्मत करके जाते हैं जगाने के लिए फिर डर जाते हैं तो उल्टे पाउं वापस आते हैं क्योंकि दोनों ऐसे सो रहें खुराटे मारके खुर। माबाप और साथ ससुर के होस उड़ जाते हैं कि हालत खराब कर देगा तो भी दुखी है मन बेटा पढलिक गया सर्विस नहीं मिली तो मन दुखी सर्विस मिल गई दूर सर्विस मिली तो मन दुखी सर्विस मिली बेतन घर में नहीं देता तो मन दुखी बेतन भी देता है तो दारू पीने लगा तो मन दुखी है पांदमा को पुड़िया खाने लगा किसी दोसरी अवरत में फस गया तो बहुत मन दुखी नाना प्रकार का दुख है कितना काउंटिंग कराया जाए तुम सब जानते हो हम से ज़्यादा जानते हो हम तो केवल जानते हैं तुम तो भोगते भी हो हाँ ये सब आत्मा है भोगत भोगी बैठी है और ज्यादा जो भोग रहे हैं वो तो अभी सहर में ही आए ही नहीं ज्यादा गहरें फसे हैं तुम समझते वो होश्यार है होस्यार नहीं, वो पूरा सियार है, पूरा नौच डाला गए, अब उसको हानेक हिम्मत भी नहीं है, उसकी पतनी ने नौच डाला है, पती ने नौच डाला है, लिवेटर ने नौच डाला है, सब नौचा चोथन में वहीं राबरट गंजग सिटिम पड़े, कि अब कहूं न जैबा ठीक है यह नोचवाओ नोचव एक दूसरी यहाई करते हैं वह कोई खिलाडी नहीं है पूरे मुर्ख जितना वहाँ पड़े रहेंगे खोब नोचे जाएंगे दो घंटे निकल कर बाहर आजाएं खुली हवा में आजाएं सत्संग मंदप में आजाएं तो कम से कम नो चुआने से तो बस सकते हैं कुछ ऐसी कला सिखा दोंगा जो उनका कोई नोच न पढ़िए और खुद हुद दुसरे नोचत रहें तो नोचव बंद कईते हैं नहीं नोचा नोची खंचा खंची जिन्दगी भर चली हाँ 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 बड़ी बिचित्र बात है मात्मा भी खोसा है मात्मा इसलिए खोसा है कि हम तो निकल लेनी बेकूफ पंध से बाहर होईगे शन्त होईगे बस सांती है नाना प्रकार के दुख है घर में गरीबी है तो दुख है छोटा घर है तो दुख है किचन का धूँआ उसी मभरता है वो भी दुख है महिलाएं गंदे सभाव की हैं जाडू लगाती ही नहीं कभी हवा आ गई तो कच्ड़ा वुड़ गया तो कहती है वायू देवता की जैखो उड़ा ले जाया करो कभी कभी वो भी दुख है महमान आ गए कोई घर में नास्ता बनाने वाला नहीं दौर पर महमान बैठे ये ज़्यत का सवाल है अब घर में जो है काली देवी कलकत्ते की बात सुनती नहीं कोई चाय बनाता नहीं चाय बनाने कहो तो चाय तो गरम नहीं करते अपनी खोपड़ी गरम क बेटे वो भी दुख है बीमारी आ गई उसका भी दुख है कितने घरों में बहुत बीमारी है जिसको देखो वही बीमार है सब कराह रहे है पतनी बीमार थी ठीक नहीं हो पई पती के लकवा टेक हो गया पत पतनी दूनों बीमार अब दूनों कौन उठावे तब तक पता चल बहु केरे टीूमर हुई गवा है और बेटा केर जो है एकसी डेंटम टाइम टूटी गए ना जाने क्या भाग फूटा हुआ है सब जोपट हुई गए दुख में दुख दुख में दुख सब पैदा होता जा रहा है ती नाना प्रकायर की दुख है पडोसी नालायक है तुम कुछ न कुछ हुड़दंग मचाता रहेगा कुछ नहीं तो अंडा अंडा खाके डाल देगा खोकला उड़के तुमारी तरफ आएगा जब कहोगे ये क्या किया तुमने तो कहेगा तुमको भी अंड़क तरे फोड़ दूगा फिर